हलो दोस्तो स्वागत आप सभी का एक और नए वीडियो में दोस्तो आज के स्वीडियो में हम बात करेंगे काव्या सिरियल एक जजबा एक जुनून के बारे में दोस्तो आप सभी काव्या एक जजबा एक जुनून सिरियल तो जरूर देख रहे होंगे जिसमें दर्शक, काव्या और आदी की जोड़ी खोब पसंद कर रहे हैं विल दोस्तों खबरे सामने आ रही है कि ये शो अब आफ एर होने वाला है तो दोस्तों इस सो का लास्ट एपिसोड आप कब देखेंगे और क्या इस सो का सिजन टू आ रहा है या नहीं इन सारे सवालों को जवाब आज के इस वीडियो में जानेंगे विल दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि हमारे वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले दोस्तों काव्या एक जजबे एक जुनून सोनी टीवी पर 25 सेप्टेंबर 2003 इसको पिछले साल ही टीवी पर टेलेकास्ट कर गया था काव्या और आदी की जूड़ी दर्शक खूब पसंद कर रहते हैं काव्या सीरिल की स्टोरी जो है काव्या के एक बवु बेटी और एक आयेस ऑफिसर की कहाने इर्दिगिर गोम रही होती है वहीं दोस्तो काव्या जो है वादी से मिलते है और उनकी लव स्टोरी शुरू होती है पर दोस्तो ये सीरिल अब जो है वो सेप्टेंबर लास्ट तक आफ एर हो जाएगा इस शो का टोटल अपिसोड अभी 244 अपिसोड हो चुका है और लास्ट सेप्टेंबर होते होते ये शो 250 तक कम्प्लीट कर लेगा तो दोस्तो ये शो तो तैही कि ये आफ एर होने वाला है बात करें इसकी सेजन टू के बारे में तो ये अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है दोस्तो कावे सेरिल के ट्यारपी रेटिंग बहुत ही कम है और इसके ट्यारपी रेटिंग 0.7, 0.6 आ रही है इस वज़ा से मेकर्स ने इस शो को बंद करने का फैसला लिया है वेल दोस्तों इस शेरियल की लब स्टोरी जो है वो आदी और काविया को मिला कर ही बंद करती जाएगी काविया और आदी की लब स्टोरी तो पूरी हो जाएगी लेकिन गिरिराज परदान काविया और आदी की एक्सिडेंट करवा देगा इस शो की कहानी यहीं पर क्टम हो जाएगी दोस्तो और बात करें काया एक जजबाए एक साल ही चला है तो इसका कम maior चांस है कि यह जो सेजन्टू आए खासो दोस्तों कि या आप इस शीरियल की देखना चाहते हैं अगर इस सीरियल के सेजन्टू देखना चाहते हैं तो नीचे कॉमनवर्क्स में जाके हैश्टक काविया एक जज्राजब्य एक जुनून सीरियल जरूर लिखेगा क्यूंकि मेकर्स आपके कॉमेंट जरूर परते हैं और आपके कॉमेंट पर काम भी करते हैं ऐसा ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें